नमस्कार, आप देख रहे हैं City Tehelka और लाइव खबर हम दिखा पा रहे हैं आपको City Tehelka के माध्यम से। panipat में दुष्यंत चौटाला उप मुख्यमंत्री का जो है हेलीकॉप्टर लैंड करेगा। अभी फिलहाल लाइव तस्वीरें City Tehelka के माध्यम से देख पा रहे हैं और इस खबर को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। panipat के ऐसे खबर रहे हैं अभी
कर रहे हैं।
फिलहाल लाइव तस्वीरें आप City Tehelka के माध्यम से देख पा रहे हैं, जहां पर उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला का जो हेलीकॉप्टर है वो पहुंचा है। और इस खबर को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि तमाम जो लोग हैं इस खबर तक पहुंच पाए। panipat उपायुक्त धर्मेंद्र जी है, एस पी शशांक कुमार सावन है, वो भी अभी jjp के जो कार्यकर्ता हैं वो भी उनके स्वागत के लिए यहाँ मौजूद हैं। और इस खबर को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और लोग भी ताकि इस खबर के साथ जुड़ सके, साझा हो सके। फिलहाल लाइव तस्वीरें panipat पहुंचे दुष्यंत चौटाला उप मुख्यमंत्री और कई जो वारदात, कई जो हाँ मीटिंग थी उनकी स्थगित की गई थी और उसके बाद आखिरकार आज panipat जो है दुष्यंत चौटाला फिलहाल पहुंचे हैं। City Tehelka के माध्यम से लाइव खबर देख पा रहे हैं आप, जहां पर उनके स्वागत के लिए jjp जो कार्यकर्ता हैं, एस पी है शशांक कुमार सावंत जी, डी सी panipat उपायुक्त हैं, वो भी पहुंचे हैं। फिलहाल देख पा रहे हैं City Tehelka के माध्यम से, जहां पर उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला जो है यहां पर कष्ट निवारण जो समिति है उसकी बैठक के लिए यहां पर पहुंचे हैं। फिलहाल लाइव तस्वीरें।
सर कोई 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 फिलहाल जो लघु सचिवालय के अंदर उनकी कष्ट निवारण समिति की जो बैठक है वो शुरू होगी और काफ़ी प्रयास जो लगाए जा रहे थे और उसको देखते हुए जो सुरक्षा व्यवस्था है उसको चाक चौबंद यहाँ पर काफिले के साथ जो गाड़ी है लघु सचिवालय फिलहाल निकले हैं ये लोग। फिलहाल लाइव तस्वीरें आप City Tehelka के माध्यम से देख पा रहे हैं, जहां पर panipat पहुंच चुके हैं उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला और कष्ट निवारण समिति है जो उसकी बैठक फिलहाल वो ली जाएगी। फिलहाल तस्वीरें हम आपको City Tehelka के माध्यम से दिखा रहे हैं, लाइव है, आप शेयर करते रहिए और इसको तुरंत हम आपको फॉलो भी करेंगे पूरे काफिले को। panipat जो है दुष्यंत चौटाला उप मुख्यमंत्री वो पहुंच चुके हैं और फिलहाल लाइव तस्वीरें आप देख पा रहे हैं City Tehelka के माध्यम से। काफी जद्दोजहद के बाद और किसानों के विरोध के बाद आखिरकार panipat में उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला फिलहाल पहुंच चुके हैं। City Tehelka के माध्यम से लाइव खबर आप देख पा रहे हैं। फिलहाल इस खबर को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि और लोग हैं उन तक भी ये खबर पहुंच पाए। पल पल की जो खबरें हैं वो हम आपको, हालांकि किसानों के तरफ से ये झंडे आप देखिए, किसान झंडे हैं, किसान झंडों की तरफ से ये काफिला है, उसको झंडे जो है वो दिखाए गए हैं दुष्यंत चौटाला के काफिले को किसान किसानों की तरफ से।
सत मेरे भाई एक बार पकड़ना खड़ी कर दियो। फिलहाल लाइव तस्वीरें आप देख पा रहे हैं, panipat उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला पहुंचे हैं और उनके जो यहाँ पर काफिला है उनको किसानों की तरफ से जो काले झंडे हैं और किसान झंडे हैं वो दिखाए गए हैं और विरोध किया गया है। दुष्यंत चौटाला पहुंचे हैं और आप लोगों ने झंडे जो दिखाए हैं उनको क्या कहना चाहेंगे आप इस पे?
हाँ जी,
आपने काले झंडे जो दिखाए हैं, दुष्यंत चौटाला पहुंचे, कार्यक्रम उनका किया गया है और गोहाना से आप पहुंचे हैं, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, दुष्यंत चौटाला यहाँ गृह युद्ध जैसी स्थिति बनाना चाहता है, हमारे आंदोलन को मोड़ देना चाहता है, हमारे जो असली मुद्दे हैं उनसे भटकाना चाहता है, जनता को आपस में ही बैठवाने का काम कर रहा है। ऐसे गलत आदमी की हम निंदा करते हैं और भविष्य में हम और इसका ध्यान रखेंगे, किसी भी गांव में नहीं घुसने देंगे। ये महाचोर है, महाठग है। चुनाव के समय इस प्रदेश की जनता के किसान और मजदूर से अनेक वायदे किए थे कि मैं तुम्हारे कष्ट दूर करूंगा, मैं तुम्हारी बात करूंगा, लेकिन आज जब कुर्सी पर बैठ गया तो किसान और मजदूर के विरुद्ध आवाज उठा रहा, हमारे बात नहीं कर रहा, हमारे जख्मों में नमक छिड़कने का काम कर रहा है। आने वाले समय में इस जनता इसको सबक सिखाएगी।
क्या आप कहां से आए और कहां कहां से अभी और विरोध है लो जो लगातार किसानों की तरफ से किया गया था और पहले भी आप लोगों ने चेतावनी दी थी कि छब्बीस तारीख का जो कार्यक्रम था वो स्थगित करना पड़ा था और उसके बाद फिर आज जो है दोबारा यहाँ पर बैठक होती है।
देखिए, दुष्यंत चौटाला यहाँ तीन बार panipat में आने की कुछ चेष्टा कर लिया, चौथी बार का प्रोग्राम है। दुष्यंत चौटाला यहाँ panipat के किसान और मजदूर को कमजोर समझ रहा है, ऐसी ऐसी बात नहीं है। panipat की धरती ने तीन युद्ध झेले हैं, अब ये चौथा युद्ध यहाँ करवाने की कोशिश में लगा हुआ दुष्यंत चौटाला, हम इसकी निंदा करते हैं।
ये थे सत्यवान नरवाल जी, यहाँ पर गोहाना से जो पहुंचे हैं और किसान का झंडा और काले झंडे जो लेकर के यहाँ पर पहुंचे हैं और दुष्यंत चौटाला का जो काफिला यहाँ से गुजरा था उसको काले झंडे और किसान जो झंडे थे वो इनके द्वारा जो दिखाए गए हैं। हालांकि भाई थोड़ी पीछे करिए। इस खबर को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करते रहिए ताकि और भी जो लोग हैं इस खबर के साथ जुड़ सके। फिलहाल लाइव तस्वीरें यहाँ पर दूसरी तस्वीरें भी हम आपको दिखाएंगे कि पुलिस की तरफ से जो व्यवस्था है पूरी तरीके से जो प्रबंध है किए गए हैं ताकि कोई भी जो घटना है उससे बचा जा सके, उसमें कोई खलल पैदा ना हो। जो उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला का जो प्रोग्राम है उसमें कोई बाधा ना पड़ सके, उसको लेकर के पुलिस प्रशासन की तरफ से पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। मौके पर भारी पुलिस बल तैनात हैं।
कई जो डी एस पी है, कई एस एच ओज हैं, उनकी ड्यूटियां भी लगाई गई है। और तमाम जो जवान आप City Tehelka के माध्यम से देख पा रहे हैं। फिलहाल तमाम जो आप City Tehelka के माध्यम से खबर देख पा रहे हैं। और यहाँ पर पुलिस प्रशासन जो है भारी संख्या में तैनात है। फायर ब्रिगेड की जो गाड़ी है, फायर ब्रिगेड को भी गाड़ी को एहतियात के तौर पर खड़ा किया गया है ताकि कोई घटना, अप्रिय जो घटना है वो ना घट सके, इसलिए प्रशासन है जो पूरी तरीके से मुस्तैद है। पुलिस बल भारी संख्या में तैनात। City Tehelka के माध्यम से खबर देख पा रहे हैं।
क्या बजे सिखाया भाई साहब ने?
City Tehelka के माध्यम से लाइव खबर देख पा रहे हैं आप। किसान है और किसानों का जो प्रोटेस्ट है लगातार अब भी जारी है। फिलहाल भी आप देख पा रहे हैं। कहां से आए हैं आप लोग?
यहीं तो आए हैं, Panipat से हैं, Panipat से Panipat से है।
Panipat से हैं। मुख्यमंत्री का आप लोगों ने विरोध किया और कार्यक्रम का विरोध किया है, और क्या आप कहना चाहेंगे इस पे?
दिया करो भाई, दिया करो, खबर दिया करो।
भाई साहब ये तीन बार वापस हो चुका है। अब ये सोच रहा पंजाब वाला काम करवाना, ये पंजाब वाला काम कर दे, हरियाणा हरियाणा वाला ऐसा काम नहीं करेंगे। पर इनको अपने आप समझ आनी चाहिए। भाई हरियाणा वाले जब इतना वो कर रहे हैं, इन्हें भी सोचनी चाहिए इसके बारे में।
इनका किसान का कहना है कि जो पंजाब में एक विधायक के साथ मार पिटाई हुई थी और उसको लेकर के इनका कहना है कि bjp ये चाहती है कि ऐसा ही वाक्य जो यहाँ पर bjp की तरफ से कोशिश की जा रही है कि ऐसी घटना घटे, और काले झंडे के साथ काला जो कपड़ा है उसको लेकर के ये लोग पहुंचे हैं। और किसान झंडा फिलहाल लाइव तस्वीरें आप City Tehelka के माध्यम से, और नारेबाजी जो है लगातार की जा रही है। मिंटू मलिक जी हैं, वो मिंटू मलिक जी पहुंचे हैं, क्या कहना चाहेंगे मिंटू जी?
विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं जी दुष्यंत चौटाला का। किसान जब तक हमारे हक नहीं मिलते लड़ते रहेंगे।
भारतीयकिसानयूनियन panipat इनका पुरजोर।
कहाँ कहाँ से किसान आए हैं फिलहाल जो इसका विरोध करने के लिए?
panipat जिले सभी किसान हैं, सब panipat जिले के गांव से हैं,
कोई बाहर से भी आया है?
बाहर से कोई नहीं, panipat जिले के
बाहर से नहीं, कोई नहीं। पदाधिकारी हो सकता हमारा, कोई हमारा पदाधिकारी हो सकता है,
बाहर से भी आते हैं भाई साहब, अगर प्रोग्राम का पता होता
नेता नेता तो आएंगे, हमारे नेतृत्व करने तो कोई आएगा।
नहीं है, ऐसा नहीं
भाई साहब, अगर प्रोग्राम का पता होता बाहर से एकदम प्रोग्राम बना ये, इस वजह थोड़े आदमी है panipat जिले के आदमी बिल्कुल बाहर के आते जब पहले पता चलता ना, बाहर के भी आदमी आते।
नरवाल जी हैं।
देखो भाई साहब,
फिलहाल जो काला झंडा है उसको लेकर के, काले कपड़े को लेकर के विरोध जो है लगातार जारी है। क्या कहना चाहेंगे जो प्रोटेस्ट है इसका विरोध किया, आपके द्वारा प्रोटेस्ट किया गया था मुख्यमंत्री का, और जो काफिला था उसको काले झंडे दिखाए गए थे।
panipat जिले के किसान यहाँ अगर पहले पता लगता सारे हरियाणा इकट्ठे होते यहाँ।
मुझे समझ तो नहीं आया। देखिए,
जो मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री के जो प्रोग्राम है उसको काले झंडे जो दिखाए गए थे काफिले को, क्या कहना चाहेंगे आप उस पर?
पंजाब वाला काम करवाने की सोच रहे हैं, हरियाणा का आदमी ऐसा
हमारा प्रोग्राम था संयुक्त मोर्चे का भी, उसको काले झंडे दिखाने हमने दिखा दिए।
करवाने की सोच रहा है दुष्यंत चौटाला।
कहाँ से आए हो आप?
मेरा बबैल मेरा गांव है, जगवीर सिंह नेताजी मेरा नाम है। अभी अभी मुझे bjp छोड़ी है और अभी अभी इनकी विचार विचारधारा का मुझे ज्ञान होगा। मैं तन मन धन से इनका काम करूंगा, किसान की सेवा करूंगा।
तो ये जगबीर जी थे और पिछले दिनों इन्होंने जो bjp को छोड़ करके किसान जो झंडा अपने घर के ऊपर लगाया था, bjp का झंडा जो है उतारने के बाद किसानों की आवाज़ उठाने के लिए इन्होंने अपनी पार्टी को जो छोड़ दिया था और उसके बाद आज ये फिर यहाँ पर फिलहाल पहुंचे हैं और दुष्यंत चौटाला मुर्दाबाद के लोग नारे लगा रहे हैं लगातार, City Tehelka के माध्यम से देख पा रहे हैं। और तमाम जो खबरें हैं वो हम आपको दिखा रहे हैं panipat के लघु सचिवालय के ठीक सामने से। ये लघु सचिवालय है, मिनी स्टेट है और सेक्रेटरीट है, माफ कीजिएगा। और यहाँ पर इसको लेकर के जो कष्ट निवारण की जो समिति की बैठक होनी थी, उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला को यहाँ पहुँचना था और उसके कार्यक्रम में यहाँ पर ये किसान जो हैं अपना विरोध है, जो काले काले कानून है उसको लेकर के जो विरोध प्रदर्शन करने के लिए यहाँ पर आए थे और उनके काफिले पर जो झंडे हैं वो काले झंडे और किसान जो झंडे दिखाए और मुर्दाबाद के जो लगातार नारे हैं, दुष्यंत चौटाला मुर्दाबाद के नारे इनके द्वारा लगाए गए हैं। और पुलिस प्रशासन जो है लगातार जो व्यवस्था है वो बनाए हुए हैं, मुस्तैद है पूरी तरीके से। तमाम करीब सैकड़ों की जो संख्या है पुलिस बल है यहाँ पर तैनात है। करीब एक टुकड़ी जो यहाँ पर पुलिस की लगाई गई है, सैकड़ों की संख्या, जिसमें कई डी एस पी हैं, कई एस एच ओ हैं, सब इंस्पेक्टर की जो ड्यूटियां हैं और तमाम जो सुरक्षा के पुख्ता जो इंतजाम है किए गए हैं। फायर ब्रिगेड की जो गाड़ी है वो एहतियात के तौर पर यहाँ पर खड़ी की गई है।
और रोडवेज की जो बस है उसको भी खड़ा किया गया है कि जो किसान जो विरोध करेंगे। और दुष्यंत चौटाला जो है आज किसानों के सामने से निकल गए। बड़ी खबर City Tehelka के माध्यम से आप देख पा रहे हैं। और लगातार हम आपको अलग अलग जगह से, तमाम जगह से, चाहे हेलीपैड हो जहां पर उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला का हेलीकॉप्टर उतरा था वहां की तस्वीरें हो, या फिर लघु सचिवालय के बाहर की तस्वीरें जहां पर इनको जो इनका कार्यक्रम था कष्ट निवारण समिति की जो बैठक जहां पर होनी थी, अलग अलग तस्वीरें हमने आपको City Tehelka के माध्यम से लाइव दिखाई और लाइव खबर आप देख पा रहे हैं। और हमारा उद्देश्य है कि जो खबर है पब्लिक के लिए जो भी जानकारी है हम आपको पल पल की खबर City Tehelka के माध्यम से दिखा रहे हैं। और इस खबर को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, आपसे अपील। और तमाम जो व्यवस्था है फिलहाल भी पुलिस की तरफ से की गई है। देख पा रहे हैं कि महिला जो कांस्टेबल है वो भी यहाँ पर तैनात की गई है। फिलहाल आप देख रहे हैं City Tehelka के माध्यम से लाइव खबर और पुलिस बल तैनात है और ताला जो लगा दिया गया है यहाँ पर, ताला देख पा रहे हैं आप कि कोई अंदर ना जा सके, कोई किसी तरह का जो पुख्ता इंतजाम किए गए हैं कि कोई कार्यक्रम में बाधा ना बने, उसको लेकर प्रशासन की तरफ से तमाम जो व्यवस्थाएं हैं वो सुचारू रूप से अच्छी तरीके से लॉ एंड ऑर्डर जो कानून व्यवस्था है उसको बनाए रखने के लिए यहाँ पर की गई है। फिलहाल लाइव तस्वीरें City Tehelka के माध्यम से आप देख पा रहे हैं और हम आपको पल पल की जो खबरें हैं वो City Tehelka के माध्यम से ये देख पा रहे हैं आप। अंदर लघु सचिवालय जहां पर कष्ट निवारण समिति की जो बैठक है उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला की तरफ से वो चालू है और उसके ठीक सामने की तस्वीर है हम आपको दिखाएंगे। यहां पर किसान जो है लगातार विरोध कर रहे हैं उनके कार्यक्रम का, उनके जो काफिला है यहां से गुजरा है और उसको लेकर के फिलहाल यहां पर अभी भी किसान है काले झंडे को लेकर के यहां पर खड़े हैं और वाटर कैनन का जो इस्तेमाल है वो भी शायद किया जा सकता है। वाटर कैनन की जो यहां पर व्यवस्था है वो की गई है ताकि कोई ऐसा वाद विवाद और गतिरोध ना बने उसको लेकर प्रशासन है पूरी तरीके से अलर्ट है। और हरियाणा रोडवेज की दो बसें हैं वो खाली यहाँ पर खड़ी करी गई है ताकि कोई अगर जो किसानों की गिरफ्तारी भी करनी पड़े तो यहाँ पर उसको लेकर के यहाँ एहतियात के तौर पर फिलहाल यहाँ पर City Tehelka के माध्यम से लाइव खबर।
हाँ खत्म कर दो। तालों के बीच में होगी ग्रीवेंसेस कमेटी और नु तो वो बंद ताले और बाहर पुलिस का पहरा, उधर kisano ka virodh, इसके बीच ग्रीवेंसेस कमेटी होगी। वो कर और खत्म अगली।
क्या अब एक बड़ा सवाल है कि क्या तालों के अंदर क्या तालों के अंदर होगी अब ग्रीवेंसेस की जो कमेटी की जो मीटिंग है, क्या अब तालों के अंदर की जाएगी? ये एक बड़ा सवाल खड़ा होता है। और पल पल की खबर हम आपको City Tehelka के माध्यम से दिखाते रहेंगे। फिलहाल लाइव खबर आप देख पा रहे थे City Tehelka के माध्यम से, और इस खबर को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और लोग भी हैं इस खबर तक जुड़ पाए। और तमाम जो खबरें हैं वो हम आपको City Tehelka की जो अंदर की जो ग्रीवेंसेस जो कमेटी है, मीटिंग है वो की जा रही है, उसको लेकर के भी जो हम आपको लाइव तस्वीरें आपको City Tehelka के माध्यम से आपके बीच में ज़रूर साझा करेंगे। क्या अंदर का दृश्य है, किस तरह की जो समस्याएं हैं, उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला जो है वो सुनेंगे। फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहे City Tehelka सच के साथ। नमस्कार।